शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें मेरे लिए काम करता है इसे मेरे अलावा और कोई कुछ कह नहीं सकता मेरी अजासत के बिना अगर तुम ने किसी को सफाई दी तो तुम कुछ भी पोल दे लाइद नहीं रोगे आज से तुम्हारी जिंदिगी मेरे हिसाब से चलेगी तुम वही करोगे वही कहोगे जो मैं तुम्हें कहूँगी, तुम पे सिर्फ और सिर्फ मेरा हग है, समझे तुम? देख के नहीं चल सकती हैं आप, हम तो देख कर ही चल रहे हैं, ननम जी, लेकिन लगता है आजकल आपकी नजरी और कहीं मंड़ा रही हैं मेरे पापा के पैसो पर पल रहे हैं और मुझे आटिटूद दिखा रहे हैं आप आपके पापा हमारे ससुर भी है और जितना हक आपका है न उनके पैसो पर उतना ही हक हमारा भी है हक? रहली? आपका और आपके निकम्मे पती का हक तो आपकी अपनी जिम्दगी में नहीं है तो मेरे पापा के पैसे तो दूर की बात है लड़ी जीप स्टॉप जीप और निकम्मे ही सही कम से कम हम अपने ससुराल में तो हैं आपकी तरह तो नहीं जो अपने पती को छोड़के अपने बच्चे को लेकर अपने ही माबाप के छाती पर मूम दल रहे हैं पती को भी जूते की नोक पर रखती होगी इसलिए छोड़कर भाग गया नहीं तुम ऐसा नहीं कर सकते जाओ यहां से बस खैसियत से ज्यादा लंबी जबान अकसर फासी का भंदा बन चाती है तो अगर आपको अपनी सिंदेगी प्यारी है ना तो अपनी जबान पर कंट्रोल रखिये क्योंकि अगर मेरी जबान खुल गई तो आपको बहुत दिक्कत होगे तो चुपचाप यहां से चले जाए और अपने निकम में पती को संभालिये अरे निकम्मा ही सही लेकिन कम से कम हमारा पती है तो अर आपके पती का ग्या उसका तो कुछ आता पता ही नहीं है इतनी बड़ी लॉंच पार्टी दे रही है अप अपनी सर एक बार चारो तरफ नजर डाल कर देखिए जब कोई एक कंदा भी ऐसा है जिसे अप अपना कह सकती है जिसके साथ आप अपनी खुशी बात सकती है जब आपका छह साल का बेटा आपको नहीं जेल सकता तो पती क्या खाग बर्दास्त परेगा लग जाओ और तो और आप चुप बिलकुफ चुप इसके आगे अगे अगे एक और शब्द बोला ना तो मुझ से बुरा और कोई नहीं होगा भावी Now, get out क्यों? सच कड़वा लगा? एक खुशहाल और शादी शुदा को देखकर कुछ अच्छा नहीं लग रा चलन हो रही है चलन हो रही है बहुत बोल लिया तुमने अब चुक चाप यहां से चली जाओ वर्ना यही तुम्हारी इन्ही हरकतों और इन्ही बरताव की वज़े से ना तुम्हारा पती तुम्हें छोड़ कर चला गया तुम्हारी प्राट झालन दुम्हारा का शुम्हारा झालन थिवण यही तुम्हारा यही तुम्हारा प्राट मेडम जी बहुत गुस्टा होगी हमसे पर उने कले लगाने के अलावा हमारे पास और कोई चारा नहीं था परना यह अंटर मेडम जी को लगजाती मेडम ठीक है माफ कीजेगा भाबी पर छोटा मू बड़ी बात कहने जा रहे है घर की बात घर में ही रहे तो तो परिवार की इच्चत बनी रहती है घर के किसी इंसान को सब के सामने जलील करने में कोई मानता नहीं है अगर घर में किसी के रिष्टे कमजोर हैं तो हमें उसका साहरा बनना चाहिए क्यों समाज के सामने उसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए मैदम मजबूत इंसान बात बात पर जज़बाती नहीं होते हैं आपको अपनी भावनाओं को अपनी थाकत बनाना चाहिए, कमजोरी नहीं पीता हुआ कल आपके आज की थाकत होनी चाहिए पाओं की बेडिया नहीं कौरण, तुम ठीक हो जी, हम ठीक है श्रिया ने आज हद बार कर दी और मैं उसे छोड़ूगी नहीं उसने मुझसे पंगा लिया है ना, तो सजा तो उसे मिलकर रहेगी सब सभाली अपने आपको हाँ बेबी, तु रेस्ट कर और हम सब भी निकल रहे हैं और गौरण, तुम बहुत अच्छे इंसान हो, अपनी ही अच्छाई को कभी खोना मद, यह जानते हुए भी तुमें चोट लगेगी, तुमने और वर्शी को बच्छाया हमारे लिए किसी का मुश्किल में साथ देना, इंसान ही है था तुमेरा मेडम, हम आपको आपके कमरे में शोड़ देते हैं, चलिए गौरो सिर्फ हमरा दोस्त ही नहीं, हमरा पत्ती भी है, अरे अगर उसे सही गलत हम नहीं बताएंगे, तो कौन बताएगा? और इगौरो भी न, सहर आकर होड़ा बहुत बदल गया है यह, पता नहीं का हो गया है, बड़ा साहब बन रहा है यह, अरे बड़े बड़े सपने, पैसे, इस अब तो ठीट था, लेकिन इस सहर की अयासी में हम उसे पढ़ने नहीं देंगे, नहीं, माई के संसकारों पर प अरे अरे जुमकी, का हुआ जुमकी? हम इतने यहर से उर्वश्य मैडम के आगे बीछे घुम रहे हैं, उनका इतना सारा वर्क कर रहे हैं, फिर भी उन्होंने तोड़े हमें पार्टी में नहीं बुलाया, हमको हमेश्य नोगरों जैसा ट्रीट किया, पो, तो कल का आई उसे, उसे मोडर भना दिया? जुमकी, कौनो बात नाहीं, उगारों की वज़े से ही तो उर्वश्य मैडम साब को ता बड़ा प्रजेक्ट मिला है, तो उकाउ थोड़ी बहुत तो एम्याद देंगे ही ना? गले लगा के एम्याद देंगी? खल तक तो पूर्वश्य मैडम नौकरों से हाथ तक नहीं मिलाती थी, और अब, अब वो ड्राइवर से लिपट चिपक के उसकी वैल्यू बता रही है, और वो, वो उनको रूम तक छोड़ेगा, आप आराम केजी हम, हम जाते हैं, अगर मॉरल बनना है, तो मेरी बात मानो, आराम केजी हम, हम जाते हैं, क्या तुम सच में इतने अच्छे हो या, अच्छे होने का नाटक करते हो, कहीं सच में गौरो के यह सहर का रंग तो नहीं चड़ गया है, नहीं बरनी हमें तुम्हारी मा, नहीं करना हमें इगौना, अरे नहीं मानते हम बच्पन के उस शादी को, क्योंकि यह दुनिया जजबात से नहीं पैसों से चलती है, पूर्वी दीदी के दिमागी आलाट ठीक नहीं है गैना, उन्हें एक दमागी बिमारी है, उन्हें जिसको, मेनिंजाइक्टिस कहते हैं, और यह सब हम, पूर्वी दीदी के इलाज के लिए कर रहे हैं, नहीं नहीं, गैना, उन्हें हो तो इस раз पूर्वी दीदी के इलाज के लिए पैसा कमाराई है, अपने सपने पूरे कर रहा है तो फिर उसे ही सब बूरी आदत है कैसे लग गगे है अभी बात करते हैं गौरब से क्या कर रही हो यह क्या हो तुम है नापाम्यावी का माता मना रही हूँ कर दो आपके लिए उसे जो चाहिए ता सब तुष मिल गया अब तो आपके लिए उसके ताने और कड़ी बाते और ज़्यादा बढ़ गए निकम्मा ना मढद बाप के पैसों पर पलने वाला तो अजारी क्या क्या बख रही ती वो अज़ अज़ तो है बेलगाम तुमने भी पलेट उसा अच्छे से जवाब दिया है उसके नशे का अच्छा फाइदा उठा लिया तुम्हें अज़ दर एक बाद का है अगर उसे कुछ याद रहाना तो वो हमें घर से ना निकलवाते हैं अज़ निकालती है तो निकाल दे अपचुप नहीं रह सकते हम अज़ तो करता है अभी उसकी नस काटने लिकी मजबूर है नस काटना तो दूर की बात उसके सामने खड़े रहने तक की आउकात नहीं हमारी और यह सब आपकी वज़े से ऐसी बेज़दी और बद्नामी होती है कि मन करता है अभी अभी अपन काटके अपनी चांदे दे बोलो जवाब दो क्या तू सच्वेत्य शरीफ हो यह शराफत का नकाब लगाया हूँ है तुमने जैसे जैसे प्रिंस के पाप अने लगाया था मैड़म हम नहीं जानते की प्रिंस के पापा कैसे थे अर इतना बता दे की हर लड़का प्रिंस के पापा की तरह नहीं होता आपको आराम की ज़रूरत है आप आराम कीजिए तुम पांगल होगी हो क्या ये क्या कर रहे थी तो और क्या करते कब तक अपने लिए और अपने पती के लिए गालिया सुनें कौन से पत्नी चाहेगी कि दुनिया उसको नामर्द और निकमा का है एक आप है जो अपने पाप से बात ही नहीं करते और एक उरवशी है जो पापाजी से इतना बात करती है इतना बात करती है कि उसने ससुर जी को आपके खिलाफ कर दिया है जिन्दकी नरक हो गई है हमारी वस नाम की बहुए और का तो नोक्रों माली भी नहीं है हमारी इस बर मैं चुपनी बैठो हमाँ पापा से मैं बात करूंगा तुम तुम तुबारा ही मत करना प्लीज नहीं करूगे रुको क्या मैंने तुम्हें जाने को कहा नहीं मैडम नाडन नहीं और वी नहीं हम आपको नाम से नहीं बुला सकते विलकर चुप यह मैडम मैडम नहीं सुन्दा मुझे आज से तुम मेरे दोस्त हो तो तुम मुझे उर्ली बुलाओगे बोलो उर्ली नहीं मैडम आप आराम किजे हम चलते हैं नहीं मुझे को आराम नहीं करना मुझे तुम्हारी साथ रहे बोलो न उर्ली बोलो यह मेरा ओडर है हरी बच्वा कहा हुआ? यहां कहा कर रहे हो? कलो न जीदी, उसे दर लग रहा है हरी बच्वा, तुम अभी कंडे में जाओ हम थोड़ी देर में आते हैं लोना जीदी बोलो बोलो, उर्वी बोलो हम नहीं बोल पाँ बोलना पड़ेगा बोलो, उर्वी, बोलो बोलो, उर्वी उर्वी बोलो, उर्वी जब देवेगा बोलो, उर्वी कि झाँ कि वह Syndrome कि वह भॉ तुम्हेरा बनाते हूं वाच्च कोर्ण का विविए गुरण बस गया ना तुम दोस्त हो हमारी और दोस्त ही बन कर रहो बीवी बनने की कोशिश मत करो हम कोशिश नहीं कर रहे हैं हम बीवी ही है कुमारी कॉलब इस अधूरे प्याह की पूरी कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू मंग